प्रिय किसान भाइयों, अन्नदाताओं, आज मैं धनिया की जैविक खेती के बारे में आपसे बात करूँगा। आप कहेंगे कि जैविक खेती क्यों, जैविक खेती क्या होती है? वह खेती जिसमें अकार्बनिक रसायनों का प्रयोग नहीं होता है, उसको जैविक खेती कहते हैं। आजकल आप देखते होंगे धनिया जो आप बाज़ार से ख़रीद के ले जाते हैं पत्ती, उसमें उतनी महक नहीं होती है जितना पहले होती हुआ करती थी। उतना स्वादिष्ट इसके दाने की मसाले भी नहीं होते हैं। तो आजकल जैविक खेती पर ज़ोर ज़्यादा है और उसकी कीमत भी ज़्यादा है। आज मैं आपको बताऊंगा कि धनिया की जैविक खेती आप कैसे करें। आप जानते हैं कि बहुत समय से, प्राचीन काल से धनिया की पत्ती और धनिया के बीज का प्रयोग लोग करते आ रहे हैं मसाले के रूप में। इसके बीज और पत्ते में विटामिन ए का भंडार होता है, विटामिन ए बहुत पाया जाता है। सूखे बीजों में ग्यारह दशमलव दो परसेंट नमी होती है और चौदह परसेंट के लगभग प्रोटीन होता है, सोलह परसेंट वसा होती है जिसे हम चिकनाई कहते हैं, और इक्कीस प्रतिशत कार्बोहाइड्रेट होता है और तैंतीस परसेंट प्रतिशत लगभग खनिज लवण होता है, जिसमें ख़ास तौर से कैल्शियम, फास्फोरस और आयरन ज़्यादा पाया जाता है। इसे पीसकर या बीज को सीधे अचार, मिठाई, कढ़ी, पाउडर और सास आदि खाद्य पदार्थों को सुगंध के लिए करते हैं। बीज के उड़नशील तेल को निकालकर सुगंधित द्रव्य, खुशबूदार साबुन बनाने के कार्य में लाया जाता है। हरी धनिया का प्रयोग चटनी, सब्जी, सूप, सलाद को स्वादिष्ट बनाने और आकर्षण बनाने के लिए किया जाता है। धनिया का प्रयोग अपच, पेचिश, जुकाम और मूत्र रोगों में किया जाता है।
अपने देश में धनिया कई राज्यों में हो, में होती है। राजस्थान, आंध्र प्रदेश, एमपी, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, कर्नाटका तथा झारखंड राज्य में इसकी खेती बहुतायत से होती है। हरी पत्तियों के लिए तो धनिया की खेती अपने देश के हर राज्यों में की जाती है। अभी मैंने बताया जैविक धनिया तो आजकल जैविक उत्पाद का महत्व बढ़ता जा रहा है। जैविक उत्पादन में रासायनिक तत्वों का प्रयोग नहीं करते हैं। अकार्बनिक रसायन जैसे कीटनाशक, फफूंदनाशक, सूत्रकृमिनाशक, खरपतवारनाशक, कोई भी अकार्बनिक रसायन इसमें प्रयोग में नहीं लाया जाता है। अकार्बनिक रसायनों के स्थान पर गोबर की खाद, कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट, हरी खाद इत्यादि का प्रयोग किया जाता है। धनिया के लिए उष्ण और मध्य जलवायु अच्छा होता है। ऐसे क्षेत्रों में जहाँ तापमान बहुत अधिक नहीं होता है, वहाँ धनिया की खेती सफलतापूर्वक की जाती है। धनिया के लिए भूमि का चयन किसान भाइयों, बलुई दोमट जिसमें जैविक खाद का प्रयोग किया गया हो, सर्वोत्तम मानी गई है। यदि दो बलुई दोमट है, उसमें खाद है तो उसमें धनिया की खेती बहुत अच्छी होगी। खेत की तैयारी के लिए पहली जुताई मिट्टी पलट हल से करते हैं, इसके बाद दो जुताई कल्टीवेटर से करते हैं और हर जुताई के बाद पाटा लगा देते हैं जिससे भूमि भुरभुरी हो जाए। आखिरी जुताई में पंद्रह से बीस टन गोबर की सड़ी खाद, पाँच कुंटल केचुआ की खाद, दो सौ किलोग्राम नीम की खली को मिट्टी में अच्छी तरह से प्रति हेक्टेयर के दर से मिला <clears throat> दिया जाता है। किसान भाइयों, अच्छी फसल के लिए हमारे पास अच्छी जातियाँ होनी चाहिए। धनिया की बहुत सी उत्तम किस्में हैं। आप किसान भाइयों को चाहिए कि केवल उन्नत किस किस्मों की ही बुआई करें, जिससे आपको अधिक से अधिक उपज प्राप्त हो।
और ये जातियाँ रोग और कीट से रोधी हों। जहाँ तक संभव हो जैविक प्रमाणित बीज का ही उपयोग करें। कुछ प्रचलित जातियों का नाम मैं बता रहा हूँ, आप चाहें तो इसे नोट कर लें। आर सी आर इकतालीस, आर सी आर बीस, गुजरात धनिया दो, पूसा चयन तीस, स्वाति सी एस दो सौ दो, साधना राजेंद्र स्वाति सी एस दो सौ सत्तासी, C O one, C O two, C O three, R C R छः सौ सत्तासी, आर सी आर चार सौ छत्तीस, हिसार सुगंध, कुंभराज सिम्पो एस तैंतीस, ये धनिया की अच्छी जातियाँ हैं। इन्हीं में से कोई जात लेकर आप बुआई करें तो अच्छा होगा। बुआई का समय उत्तर भारत में ये ठंडे मौसम में उगाया जाता है। दक्षिण के राज्यों में इसकी खेती दोनों मौसम में की जाती है। धनिया की खेती एक बार मई से अगस्त, दूसरी बार अक्टूबर से जनवरी तक और तीसरी बार अक्टूबर से नवंबर तक की जाती है। अक्टूबर से नवंबर तक जो बुआई होती है वो सबसे अच्छी होती है। पंद्रह अक्टूबर से पंद्रह नवंबर के बीच धनिया की बुआई कर दी जानी चाहिए। किसान भाइयों, धनिया का बीज छिटकवा विधि से आप यदि बोते हैं तो इक्कीस सौ इक्कीस से तेईस किलो बीज प्रति हेक्टेयर की दर से आवश्यकता होती है। पत्तियों में बोने पर पंद्रह बारह से पंद्रह के जी बीज, वर्षा पर आधारित क्षेत्रों में बीस से पच्चीस किलोग्राम बीज की आवश्यकता होती है। बीज को बोने से पहले यदि आप उपचारित कर लें तो अच्छा होगा। धनिया के बीज को हल्का सा प्रेशर दे के दो भागों में बांट देना चाहिए। उसके बाद 6 ग्राम ट्राइकोडर्मा विरिडी लेकर एक किलोग्राम प्रति बीज की दर से उपचारित कर लें और एक हेक्टेयर का बीज ले लें, उसके हिसाब से आप हिसाब लगा लें। इसके पश्चात धनिया के बीज को जीवाणु कल्चर से उपचारित करें। इसके लिए एक लीटर गर्म पानी में 250 ग्राम गुड़ का घोल बनाएँ। ठंडा करने के बाद इसमें 600 ग्राम एजेटोबैक्टर कल्चर तथा 600 ग्राम पीएसबी कल्चर एक हेक्टेयर के वाले बीज में मिलाकर <clears throat> बीज को शोधित करें। सारे बीजों पर कल्चर का एक परत लग जाना चाहिए, इसका आप ध्यान रखें। यदि बीज उपचारित नहीं किए हैं या नहीं करना चाहते हैं तो ट्राइकोडर्मा विरिडी का और एजोटोबैक्टर पीएसबी कल्चर प्रत्येक का दो दो किलो लेकर के 40 से 50 किलोग्राम गोबर की खाद में, भुरभुरी खाद में मिला लें और प्रति हेक्टेयर जुताई के समय ही डाल दें। धनिया की बुआई की विधि किसान भाइयों, धनिया की बुआई खेत में क्यारी बनाकर करें। धनिया की बुआई हल के पीछे भी की जा सकती है। यदि पंक्तियों में खेती करें तो दो पंक्तियों के बीच में 30 सेंटीमीटर की दूरी रखें और पौधे से पौधे की दूरी पाँच से सात सेंटीमीटर रखें तो उपज। किसान भाई, खरपतवार का की समस्या होती है तो बुआई के तीस से पैंतीस दिन बाद एक बार निराई गुड़ाई करें और एक ज़रूरत के अनुसार दूसरी निराई गुड़ाई पचपन से साठ दिन के बाद करें। धनिया में सिंचाई कब कब करें मैं बता रहा हूँ। धनिया की जैविक फसल की बुआई पलेवा देकर ही करें। पहली सिंचाई जब सारे बीज अंकुरित हो जाएं तब करें। दूसरी सिंचाई जब शाखाएं निकलने लगे तब पचास से साठ दिन बाद करें। तीसरी सिंचाई जब दाना बनने लगे उस समय पचास से नब्बे दिन के बाद करें, नब्बे से सौ दिन बाद करें। रोग कीट नियंत्रण, यदि आपके ज़मीन में उकठा की बीमारी लगती हो तो बीज को छः ग्राम प्रति किलो बीज की दर से उपचारित करें। मोयला कीड़ा के नियंत्रण के लिए पीली चौड़ी तख्ती पर ग्रीस लगाकर एक हेक्टेयर में दस से पंद्रह की संख्या में लगाएं, जिससे ये कीट उस पर आके चिपक जाएंगे और आधा आसानी से ये नियंत्रण हो जाएगा। इसके अलावा नीम पर आधारित कीटनाशी एजाडायरेक्टिन 1500 ppm का घोल पाँच मिलीलीटर प्रति लीटर पानी में मिलाकर आवश्यकता अनुसार घोल तैयार कर प्रति हेक्टेयर छिड़काव करें। माहो के लिए नीम, तुलसी, करंज के पत्तियों के का एक्सट्रैक्ट ले लें, सत्व ले लें और उसका घोल बना कर के छिड़काव करें। ब्यूवेरिया बेसियाना एक फफूंद है, इस पर आधारित एक कीटनाशक बनाया है गया है जो हरी झिल्ली, माहो, लीफ माइनर, फल छेदक आदि कीड़ों में कीड़ों के रोकथाम के लिए छिड़क करके किया जा सकता है। इसके लिए चार से पाँच ग्राम दवा प्रति लीटर पानी में घोलकर छिड़काव आप कर सकते हैं। पाला से बचाव के लिए फसल की, की हल्की सिंचाई कर दें। नब्बे से एक सौ बीस दिन में यह फसल तैयार हो जाती है। बीजों के गुच्छे जब भूरे रंग के दिख, दिखने लगें तो फसल की कटाई कर लेनी चाहिए। कटाई के बाद फसल को छाया में सुखाएँ। किसान भाइयों, एक हेक्टेयर खेत में पंद्रह से अठारह कुंटल धनिया की उपज होती है। वर्षा पर आधारित फसल नौ से ग्यारह कुंटल प्रति हेक्टेयर होती है। किसान भाई, यदि आप अच्छा उपज प्राप्त करना चाहते हैं, आप बड़े किसान हैं, तो एपिडा संस्था है भारत सरकार की, इससे मान्यता प्राप्त संस्थाओं में आप अपने फसल का रजिस्ट्रेशन कराएँ। फसल कटने के बाद जो उत्पाद होगा तो ये उत्पाद आपका निर्यात हो जाएगा, विदेशों में भेज भेजा जा सकता है और इसकी कीमत आपको अच्छी प्राप्त हो सकती है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। आप इसे लाइक करें, शेयर करें तथा जो लोग मेरे वीडियो को अभी सब्सक्राइब न किए हों, सब्सक्राइब कर लें, घंटी को दबा दें, जिससे मेरा और आगे वाला वीडियो जो आपके लिए बहुत उपयोगी होगा आपको मिलता रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।